हेलो फ्रेंड्स, आपका अपना यूट्यूब चैनल studymotion में स्वागत है। आज 18 जून 18 जून को लेकर मैंने कुछ currentaffairs को इस वीडियो में रखा है। सबसे पहले हम बात कर ले कल के सवाल की। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा health care supply chain portal का नाम क्या रखा गया है, तो इसका नाम रखा गया है आरोग्य पथ। अगर बात करें इस ऐप की, इस चैनल चेन पोर्टल की, तो तो यह भारत में कोरोना संक्रमण के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और इसको रोकने के लिए सरकार कई उपाय कर रही है। लेकिन इसको देखते हुए सरकार ने एक वेबसाइट लॉन्च किया जिसका नाम क्या है, आरोग्य पथ है। और यह कोरोना महामारी के मद्देनज़र यह भारत का वेब आधारित health care supply chain solution है। तो हमने एक क्वेश्चन भी रखा है इस वीडियो के अंत में, सो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चलिए हम बात कर लेते हैं 18 जून के पहले सवाल की। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि हाल ही में किसने वेस्ट पॉइंट की प्रतिष्ठित अमेरिका सैन्य अकादमी ने स्नातक की उपाधि पाने वाली पहली महिला सिख बनकर इतिहास रच दी है। यानी पहली महिला सिख महिला जो है उसने इतिहास रखा है किसमें, तो वेस्ट पॉइंट की प्रतिष्ठित अमेरिका सैन्य अकादमी में, तो उसका नाम है अनमोल सारंग। बात करें इसके कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स की, तो अनमोल नारंग ने वेस्ट पॉइंट प्रतिष्ठित यूनाइटेड स्टेट्स यानी यूएस मिलिट्री एकेडमी से स्नातक करने वाली प्रथम पर्यवेक्षक सिख के रूप में इतिहास रच दिया है। वे लगभग 1100 कैडेटों में से एक है जिन्होंने न्यूयॉर्क के प्रीमियम संस्थान के कैंपस में सेकेंड लेफ्टिनेंट के रैंक के साथ स्नातक किया था। अब बात करें अनमोल नारंग की, तो इसका जो जन्म और लालन पालन जो है रोजवेल के जॉर्जिया में हुआ और उन्होंने अपने परिवार के साथ हवाई के होनोलुलु में पर्ल हार्बर राष्ट्रीय स्मारक का दौरा किया और वहीं से प्रेरित होकर उसे वेस्ट पॉइंट के लिए आवेदन किया था, इसलिए उसे यह स्नातक की उपाधि मिली। तो चलिए हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। दूसरा क्वेश्चन बोल रहा है कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन यूएनसीटीडी के वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2020 के मुताबिक 2019 में एफडीआई को लुभाने के मामले में भारत निम्न में से कौन सा स्थान पर रहा है, तो वो रहा है नौवें स्थान पर। कौन से स्थान पर? नौवें स्थान पर रहा है। अब इस, इसके बारे में कुछ पॉइंट्स की बात कर लें तो भारत को 2019 में इक्यावन अरब डॉलर का विदेशी निवेश प्राप्त हुआ और वह वर्ष के दौरान दुनिया भर में अत्यधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई है ना, एफडीआई पाने वाले देशों में नौवें स्थान पर रहा है। इसकी जानकारी किसने दी? तो इसकी जानकारी यूएन ने यानी संयुक्त राष्ट्र की व्यापार इकाई की रिपोर्ट में दी गई। संयुक्त राष्ट्र के व्यापार एवं विकास सम्मेलन यानी अंकटाड में जो हुआ है, उन्होंने 15 जून 2020 को जारी एक रिपोर्ट में कहा कि भारत में कोविड 19 के बाद कमजोर लेकिन सकारात्मक आर्थिक वृद्धि हासिल होने और भारत के व्यापार व्यापक बाजार के देश के लिए निवेश आकर्षित करने होंगे। चलिए बात करें तीसरे क्वेश्चन की। तीसरा क्वेश्चन बोल रहा है कि वार्षिक विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक यानी डब्ल्यूसीआई रैंकिंग में निम्न में से किस देश को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो वो देश है सिंगापुर। यह रैंकिंग जो है स्विट्जरलैंड और सिंगापुर के बिजनेस स्कूल द्वारा उन्नीस सौ नवासी से हर साल दी जा रही है और इसमें कुल तिरसठ देश इसमें भाग लेते हैं और इस बार जो हुआ है सिंगापुर पहले स्थान पर रहा है। वही हांगकांग फिसल कर पांचवें स्थान पर है, यानी पिछले साल हांगकांग एक नंबर पे था, लेकिन इस बार हांगकांग पांचवें स्थान पर चला गया है ना। और अमेरिका भी फिसल कर तीसरे से दसवें स्थान पर चला गया है। चीन चौदहवें से बीसवें स्थान पर पहुंच गया है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि हाल ही में वार्षिक विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक में यानी भारत का कौन सा स्थान रहा? तो भारत का स्थान रहा तैंतालीसवां। चलिए हम बात कर ले हम नेक्स्ट क्वेश्चन के। पांचवा क्वेश्चन बोल रहा है कि फीफा के द्वारा जून के लिए जारी फुटबॉल वर्ल्ड रैंकिंग में निम्न में से फुटबॉल टीम की प्रथम टीम को किस फुटबॉल टीम को प्रथम स्थान मिला है? तो वो टीम है बेल्जियम। वो टीम बेल्जियम है और यह फुटबॉल वर्ल्ड रैंकिंग जो है फीफा के द्वारा जारी किया जाता है और इसमें भारत का स्थान कितना था जी? 108 था और फ्रांस इसमें दूसरे स्थान पर रहा है और ब्राजील तीसरे स्थान पर रहा है और उरुग्वे चौथे स्थान पर रहा है और क्रोएशिया पांचवें स्थान पर रहा। ये थे टॉप फाइव और हमारा भारत 108वें स्थान पर रहा है। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। छठा क्वेश्चन बोल रहा है कि हाल ही में विश्व मरुस्थलीय यानी विश्व मरुस्थलीय और सूखा रोकथाम दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो वो है सत्रह जून। इस दिन विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस मनाया जाता है।
यह जो है डब्ल्यू डी सी डी वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे से ही मनाया जा रहा है, यानी विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस उन्नीस सौ पंचानवे से मनाया जा रहा है। इसका उद्देश्य यह है कि यह अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से बंजर और सूखे प्रभाव का मुकाबला करने के लिए जन जागरूकता को बढ़ावा देना है। चलिए बात करें सातवें क्वेश्चन की। सातवां क्वेश्चन बोल रहा है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने सेना और अधिसैनिक बलों के शहीद की पत्नी एवं आश्रितों को को दी जा रही 25 लाख रुपये की अनुग्रह राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो वो है 50 लाख। कितना है जी? 50 लाख। इन्होंने मुख मुख्यमंत्री जो है यूपी के योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में राज्य मंत्री परिषद की एक मीटिंग हुई थी, उसमें सेना और अर्धसैनिक बलों के शहीद की पत्नी एवं आश्रितों को राज्य सरकार की तरफ से 50 लाख रुपए की आर्थिक सहायता की मदद करने का प्रावधान किया है। इसमें शहीद की पत्नी एवं बच्चों को 35 लाख तथा माता पिता एवं उन, उनमें से जीवित को 15 लाख रुपए की धनराशि प्रदान करेगी। चलिए बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। आठवां क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत ने नेपाल से जारी तनाव के बावजूद यहाँ किस मंदिर परिसर में 2.33 करोड़ रुपए की लागत से स्वच्छता केंद्र का निर्माण की प्रतिबद्धता जताई है? तो वो है पशुपतिनाथ मंदिर। इसमें श्रद्धालुओं के लिए यह एक श्रद्धालुओं के लिए पवित्र स्थल है और इसके सुधार करने के मकसद से स्वच्छता केंद्र का निर्माण होगा और इस परियोजना का निर्माण नेपाल भारत मैत्री विकास यानी मैत्री विकास साझेदारी के तहत भारत की उच्च प्रभाव वाले सामुदायिक विकास योजना के तौर पर होगा। चलिए हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। नौवां क्वेश्चन बोल रहा है कि विश्व पर्यावरण प्रेषण दिवस यानी international day of family remittance से निम्न में से किस दिन मनाया गया? तो वो मनाया गया 16 जून को। इसका उद्देश्य यह है कि यह अपन जो अपने दूसरे देश में कार्य करके अपने देश यानी यह उन परिवासियों के योगदान को सम्मानित करता है जो अपने दूसरे देश दूसरे देश में कार्य करके अपने देश में अपने परिवार के सदस्यों का जीवन बेहतर करने हेतु कार्य करता है। और यह दिन यह दिन दुनिया भर में अपने लगभग 800 मिलियन परिवारों के सदस्यों को जीवन बेहतर बनाने के लिए 200 मिलियन से अधिक प्रवासी द्वारा दिए गए योगदान को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है।
चलिए हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन यानी अंतिम क्वेश्चन की, कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय एमएचआरडी और खेल मंत्रालय ने भारत में कितने स्वदेशी खेलों को बढ़ावा देने के लिए विशेष फिल्मों की एक श्रृंखला बनाने हेतु हाथ मिलाया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दस, यानी एमएचआरडी के अंतर्गत आने वाले स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने एक भारत श्रेष्ठ भारत यानी भारत श्रेष्ठ भारत के अंतर्गत खेल मंत्रालय द्वारा किए गए फिट इंडिया कार्यक्रम के साथ हाथ मिलाया और इस श्रृंखला का उद्देश्य यह है कि सिर्फ स्वदेशी खेलों के बारे में जागरूकता फैलाना ही नहीं, बल्कि जिन राज्यों के ये खेल हैं उन राज्यों की संस्कृति और विरासत के बारे में भी जानकारी देने का है। यह खेल खो खो, गटका, कलारीपट्टू, मलखम, थांगता, स्क्वे, कबड्डी, रोल बॉल, रस्साकसी और शूटिंग बॉल इसमें शामिल है। चलिए अब बात कर लेते हैं आज के सवाल की। आज मैंने जो क्वेश्चन रखा है वो है कि निम्न में से किस शहर के रेलवे स्टेशन ने रोबोट कैप्टन अर्जुन लॉन्च किया है। इसमें आप तीन चार ऑप्शन है, Delhi railway station, Pune railway station, Patna railway station और कानपुर रेलवे स्टेशन। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।